नमस्कार देवी और सज्जनों, मैं हूं आपका अमिताभ बच्चन और आप देख रहे हैं कौन बनेगा mailbox का चौथा एपिसोड। दर्शकों, जिंदगी क्या है? जिंदगी एक जुआ है, जुआ जो मैंने जवानी में खेल रखा है, लेकिन अब नहीं खेलता क्योंकि अब मेरा बेटा जवान हो गया। बहरहाल बातें बहुत होती रहेंगी। चलते हैं अपनी को होस्ट की तरफ, डॉक्टर रूबा, और उनके साथ ही विराजमान है आफ्ताब जी। जी प्रश्न शुरू कीजिएगा।
पहला कमेंट है, Aftab Iqbal sir, loose cannon की नई एपिसोड कब आएगी?
जी आफ्ताब साहब, आपसे पहला प्रश्न है कि लूज कैनन की अगली एपिसोड कब आएगी? और आपके पास ऑप्शन है चार। ए कल, बी अगले हफ्ते, सी अगले महीने और D no idea.
वाह वाह
D, option D.
Aftab ji lock कर दें?
कर दें कर दें कर दें।
अच्छा, वैसे मुझे लग रहा है कि आप जवाब देने में बहुत जल्दी कर रहे हैं।
नहीं, मैंने कह दिया ना डी।
अरे सोच लीजिए एक दफा।
मैंने सोच लिया।
आपको ऑप्शन देता हूँ, फोन फ्रेंड्स दीजिए इनको, अपने दोस्त से बात कर लीजिए।
मैंने नहीं कर रहा दोस्त को फोन।
कहाँ है घुड़सवार दोस्त आपका एक होता वो डीएचए का अर्तुगरुल।
कौन सा? ये एफएसजे को कह रहे हैं। वो बिश्कीक गए हुए हैं।
हमला करने गए क्या?
जी मुझे जरूरत नहीं है, मैंने बता दिया है।
अच्छा, ये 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 ऐसा नहीं मानेंगे बाहर जा।
मैं कह रहा हूं ना, मुझे कोई पता नहीं है, इसलिए D is the only option. और अगले प्रश्न पे आइए।
इससे पहले दूसरे प्रश्न पे आए। दर्शकों, जिंदगी हर बार जुआ नहीं होती, कभी कभी हम सही फैसले भी लेते हैं। और जिंदगी में ऐसे कुछ फैसले मैंने भी किए जो मेरी गले की हड्डी बन गए।
ਇੱਲੇ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਦੇਰ ਮਰੇ?
अरे
ਇੱਥੇ ਸ਼ਾਹਰੁਖ ਖਾਨ ਬੈਠਾ, ਇੱਲੇ ਬੈਠਾ ਮਰੇ।
अमित जी प्लीज जल्दी कीजिए।
शाहरुख और रमणी जी सब्र कीजिए जरा। जी डॉक्टर साहिबा, अगला प्रश्न क्या है?
ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੀ ਕਰਾਈ ਜਾ ਰਹੇ ਮਰੇ।
तो अब ये हमें कोई ऑप्शन ऑप्शन ना देना, kon banay ga crorepati हमने नहीं खेलना, जल्दी जल्दी खत्म करना है, वाइंड अप करना है।
नहीं खेल रहे, खुदा
लेकिन नहीं आफ्ताब साहब,
कोई और मजे की बातें कर लें, अगर आपकी जिंदगी की अहम चीजें डिस्कस करना चाहते हैं आप, वो कर लीजिए, लेकिन ये करोड़पति that's it, हो गया।
अरे आफ्ताब साहब, आप इतना अगर इसरार करते हैं तो सुनाई देते हैं। जी दर्शकों, सुना है तुम्हें एक नई कहानी, सुनोगे मेरे दोस्तों, आओ सुनाए कहानी तुम्हें हम, डेटॉल डेटॉल हो, चूंकि Corona है और आपको हाथ बार बार धोना है।
Oh my God.
जी कमली जी, आप यहाँ कैसे?
ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਬੁਲਾਇਆ ਗਿਆ ਤੇ ਆਏ ਆ, ਅੰਨੀ ਦਿਆ।
आफ्ताब साहब, ये अन्नी दिया क्या होता है?
अब छोड़ें, फजूल बातें कर रहे हो।
ਮੈਂ ਕੋਈ ਸ਼ਾਹਰੁਖ ਖਾਨ ਨੂੰ ਵੇਚਣ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਡੈਟੋਲ ਡੈਟੋਲ ਹੋ ਮਰੇ।
यार क्या चाह रहे
अमित जी प्लीज मुद्दे पे आइए।
जी डॉक्टर साहिबा, भेजिए अगला मरीज।
सर कोई ऐसा शो भी स्टार्ट करें जिसमें आप पॉलिटिकल पर्सनालिटीज़ के साथ वन टू वन इंटरव्यू करें और ये शो हार्ड टॉक टाइप होना चाहिए।
हम्म,
जी आफ्ताब साहब आपसे
जी मैंने सुन लिया, मैं साथ बैठा हूँ।
आफ्ताब जी चलें इसका
जी इसके लिए भैया टाइम चाहिए और टाइम ही नहीं है।
टाइम नहीं है। अगर आपके पास टाइम नहीं है, सोचने वाली बात है दर्शकों, अगर इन महाशय के पास टाइम है ही नहीं तो ये शोज कैसे करते हैं?
शोज करने के बाद टाइम नहीं बचता, बमुश्किल इतना बचता है जो फैमिली के लिए है।
अच्छा ये वो टाइम है जो बचता है वो फैमिली के लिए। अब सारी बातें होंगी। तीसरा प्रश्न जी डॉक्टर साहबा बताइए।
फरहंगे आसफिया में फलों की वजह तस्मिया को शामिल करें।
जी फलों की वजह तस्मिया जो है
बहुत ही कोई इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस है हमेशा की तरह, पता है। वाह वाह सर,
ऐसे ऐसे नायाब क्वेश्चंस लेकर आए ना।
सर मेरा एक क्वेश्चन है, मैंने सर एक कमेंट पढ़ा था जिसमें लिखा हुआ था कि ये ज़रियाब साहब जो है ना, इनसे कोई बात करवाएं। जी सर, ओके सर, ठीक है, गुड। इसके अलावा ये कुछ बोल सकते हैं या नहीं?
तो जब बोलना शुरू करेंगे तो फिर आप सुन लेंगे। अभी तो इज़ जस्ट वार्मिंग अप,
अभी चेक कर लेते हैं भाईजान। इनकी तसल्ली के लिए मेरी फिल्म का कोई डायलॉग बोल दें कि बाहर निकल आज तुझे नहीं छोड़ूंगा, ये कह दीजिए थोड़ा सा।
वो एक्टर तो नहीं है ना।
अरे आफ्ताब जी,
ही इज़ अ रिसर्चर.
अरे तो रिसर्चर है, मतलब गूंगा तो नहीं है।
चले जी बोल दीजिए।
बाहर निकल आज तुझे मार दूंगा।
ये बिस्मिल्लाह ही नहीं आप
बाहर निकल आज मैं तुझे मार दूंगा।
इतना फिट है मुंह आपका, इतना ठंडा बाहर निकाला है इसे। बहरहाल दर्शकों, ये आफ्ताब साहब का अपना जवाब सुन लिया जो उन्होंने फलों के बारे में बताया।
फलों
और डॉक्टर साहब आप अगला प्रश्न क्या है?
ਮਾੜੀ ਜੀ ਖਾਦ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਨਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮਾਲਕ ਹੁੰਦਾ।
आफ्ताब जी ये मेरे बारे में जो कह रहे हैं,
नहीं आपकी तारीफ हुई है कि एक छोटी सी फर्टिलाइजर फैक्ट्री का ओनर आप जैसा होता है।
सच कह रहे हैं, सच कह रहे हैं।
जी प्रश्न रह गया आपका डॉक्टर साहबा।
जी नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या डॉक्टर अरूबा ओएमसी शो दोबारा से होस्ट करेंगी?
ये तो आप अपने आप से पूछिए।
तो मैं दोबारा से होस्ट क्यों नहीं कर सकती?
दर्शकों आपने जो प्रश्न किया उसका उत्तर डॉक्टर साहबा ने बखूबी दिया और बहुत अच्छा जवाब आपका, बहुत अच्छा उत्तर। जी आफ्ताब जी क्या कहेंगे इस बारे में?
वो जो कहा है उन्होंने ठीक कहा है।
आपने ठीक
जी, वो कंटिन्यू करेंगे।
और नायाब इंग्लैंड चली जाएगी?
नायाब अमानियात करती है और वही करेगी।
वाह वाह।
आपने देखा हमारा प्रोग्राम अमानियात?
जी मैंने देखा है।
क्या खास बात है उसमें?
उसमें पंजाबी जो है, पंजाबी जबान में होता है, मुझे भी आती है पंजाबी।
हाँ Exactly.
मैं कुछ बोल के दिखाऊं आपको?
जी बोलिए।
कोई डायलॉग दीजिए मुझे।
कोई अगला सवाल।
ਵੀਰੋ ਤੇ ਸੱਜਣੋ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ
और देवियों नहीं कहना,
ਦੇਵੀਓ ਨਹੀਂ ਕਹਾਂਗਾ।
ਸੱਜਣੋ ਤੇ ਦੇਵੀਓ।
ਜੀ ਵੀਰੋ ਤੇ ਸੱਜਣੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਚੌਥਾ mailbox ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ amitabh bachchan ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਕੰਮ ਨਾਲ ਆਏ ਹੋ इस शो ਵਿੱਚ?
ਇਹ ਭਾਜੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ।
नहीं देख रहा हूँ कि आप क्या कर रहे हैं खुदा के।
मैं अपना शो कंडक्ट कर रहा हूँ। अरे भाई साहब ये क्या अजीब सवाल कर रहे हैं।
आप सवाल पूछिए प्लीज।
बेचारा शाहरुख खान अल्लाह रखा पेप्सी ਲੱਗਣਾ ਪਿਆ।
अच्छा मुझे आप ये बताइए, दोनों महाशय काले चश्मे पहन के आए हैं दोनों।
ਅਸੀਂ ਅੰਨੇ ਆ।
जी।
ओए गल मैं करनी सी अन्नी दिया।
ਆ
हाँ
जी डॉक्टर साहबा अगला प्रश्न क्या है?
अजहर रंगीला ने गाड़ी की सर्विस पे जो खर्चा किया है, कम अज कम वो तो डॉक्टर साहिबा को देना चाहिए।
जी आफ्ताब जी अजहर।
जी मैंने सुन लिया है जो
अरे भाई साहब मैंने यहाँ शकरकंदी लगा रखी है, मैं आपसे प्रश्न पूछ रहा हूँ, आप बीच में बात करना ही नहीं देते। है कमाल है भाई, है ये क्या?
ये बात
जी जी जी।
जनाब जी जी अभी आपने कहा था कि मुझे बोलने दो।
अरे अभी तो हमारी लड़ाई हुई है, बात क्लियर हो गई, उत्तर दे दीजिए लोग देख रहे।
हाँ तो हाँ तो ये डॉक्टर रूबा के लिए एक सजेशन है, अगर वो चाहें तो दे दें। रंगीला साहब की खिदमत कर दीजिए, रंगीला साहब को कोई चीज़ ले दें प्यारी सी,
ਰੰਗੀਲਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕੁੱਤਾ ਲੈ ਦਿਓ।
रंगीला साहब को चॉकलेट ले दें। That's it.
चॉकलेट ले दे। हाँ वाह।
देवी और सज्जनों, आपने दर्शकों जैसे इनका जवाब सुना कि रंगीला साहब को चॉकलेट।
जी उन्होंने सुन लिया है, सुन लिया, अगले सवाल पे आए।
अरे भाई साहब मैं जवाब दे रहा हूं, आप बीच में फिर टांग अड़ा रहे हैं, मेरी बात तो कंप्लीट होने दीजिए।
यार ये क्या है,
तो जी डॉक्टर साहबा और कुछ है क्या जवाब, सवाल, कोई क्वेरी?
आज सारी क्वेरीज मेरे से ही रिलेटेड है। डॉक्टर अरूबा को मिनी थिएटर पर लाने का आप अपना वादा कब पूरा कर रहे हैं?
जी ओ यार आप मुझे तो बोलने दीजिए, मैं यहाँ बैठा हुआ हूँ, मैं वही पूछ रहा हूँ ये जो उन्होंने पूछा।
हमने कोई ऐसा वादा नहीं किया ना। जी बोलिए।
इधर भाई चलिए।
क्या अच्छा वैसे ये बहुत ही ना फजूल आइडिया है कि हर बंदे को आके ना यहाँ पे शो होस्ट करना चाहिए, ठीक है ना?
मेरा ख्याल है आज ये इस पे नजरसानी कर लें हम।
कर लें सर नजर सानी ये तो।
नहीं नहीं सर आप जवाब दीजिए, उत्तर दीजिए।
ਚੰਗਾ।
मैंने कोई वादा नहीं किया था कि डॉक्टर रूबा मिनी थिएटर पे जाएंगी, एक आइडिया था, एक ख्याल था, तो जा भी सकती हैं। तो वादा कोई नहीं था कि उसकी पासदारी अब हम पर लाजिम हो चुकी है।
जी जी
जी दर्शकों जैसा कि आपने सुना,
जान लिए, जान लिए, सुन लिया, अगला सवाल चलो।
ਕਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਜੀ, ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਰਿਸਰਚਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਛਾ ਹੈ।
कौन सा?
ਇਹ ਪਿੱਛੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬੈਠੇ ਤੇ ਦੇਖੋ ਤਾਂ ਸਹੀ, ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ 'ਚ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੰਦੇ ਇੱਕ ਮੈਚ 'ਚ 1.5 ਲੱਖ ਸਕੋਰ ਕਰਦੇ ਜੀ।
हाँ जी,
अद्भुत अद्भुत अद्भुत।
ਹਾਂਜੀ,
ये आपने क्या हरकत की है?
ऐसे ही बस आप लोग हंस रहे थे, मैं समझा कि चूंकि अकेला हूं मैं शामिल हो जाऊं।
अच्छा एक बात सुनो, तुम बराह रास्त उसे छोड़ो, उसे माइनस करो।
अरे भाई साहब हेलो, अरे भाई साहब
नहीं नहीं बस ठीक है, नहीं यार नहीं रहने दो।
सर
भाई नहीं मेरा सवाल।
अच्छा जी हुक्म।
जी डॉक्टर साहबा
नेक्स्ट क्वेश्चन है सर, हिटलर के ऊपर सबसे ज़्यादा ऑथेंटिक बुक कौन सी है?
जी आफ्ताब साहब, हिटलर के ऊपर सबसे ज्यादा ऑफेंडिंग बुक,
ऑथेंटिक नहीं है, ऑथेंटिक,
ऑथेंटिक
ऑथेंटिक
जी, ऑथेंटिक बुक।
वो माइन कैम्फ उसकी किताब है, उसकी अपनी ऑटोबायोग्राफी है, वो बहुत अच्छी है। और टोटल वॉर एक दूसरा वर्जन है।
टोटल वॉर और
माइन कैम्फ उसकी अपनी किताब, माई स्ट्रगल जिसको कहते हैं, और टोटल वॉर एक बड़ी शानदार किताब है जिसका स्पेक्ट्रम बहुत ब्रॉड है।
जी महाशय, आपका प्रश्न मिल गया।
सुन लिया सुन लिया, पता चल गया,
अरे बात करने दो मुझे यार आफ्ताब देखो मुझे काम नहीं करने दे रहे हैं, यहाँ बुला लिया।
<laughs> यार।
और आपका जो आपका प्रश्न था अब आपको इन्होंने बता दिया,
बता दिया, वो दो किताबों का बता दिया।
जंग का जो मंसूबा है वो आराम से इस बुक को देख के बना सकते हैं। जी डॉक्टर साहिबा, और कोई सवाल, कोई प्रश्न?
आज का लास्ट क्वेश्चन है सर, आप पंजाबी ज़ुबान को प्रमोट करते हैं लेकिन पंजाबी शायरी क्यों नहीं सुनाते?
जी ये वैसे कहीं कहीं पर्सनली मेरा भी क्वेश्चन है आपसे, क्यों?
मैं हस्ब तौफीक पंजाबी शायरी सुनाता भी हूँ, सुनता भी हूँ, और हमारे म्यूज़िक बॉक्स से वक्तन फ़वक्तन पंजाबी गाने भी आते हैं। ख़ास तौर पे बब्बू राने के 50 परसेंट गाने, बल्कि शायद 80 परसेंट गाने पंजाबी हैं। पंजाबी की रिप्रेजेंटेशन तो हो जाती है, लेकिन चूँकि ये पंजाबी शो है नहीं, इसका एक पोर्शन है जो हमने पंजाबी की नज़र कर रखा है, तो वो शौक़ पूरा कर देंगे इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में। एक बहुत ही इलाकाई नौइयत का प्रोग्राम जिसमें हम तमाम लैंग्वेजेस पंजाब की पेश करेंगे।
लेकिन सर आज कोई पंजाबी शेर आप सुनाएंगे?
आपसे रिक्वेस्ट है कि अता कीजिए।
एक नज़्म है
जी,
और वो दुनिया की गालिबन मुख्तसर तरीन नज़्म है मुनीर नियाज़ी की। वो है ਵਕਤ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਲੰਘਣ ਦੀ ਸਜ਼ਾ, ਵਕਤ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਲੰਘਣ ਦੀ ਸਜ਼ਾ, ਆਦਮੀ ਕੱਲਾ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ।
वाह वाह वाह, क्या कहने, क्या कहने, अद्भुत अद्भुत।
ਐਡੀ ਮੁਖ਼ਤਸਰ ਸੀ ਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸੁਣਾ ਦਿਓ।
हाँ बहुत छोटी थी, थोड़ी सी।
एक और वो भी ऐसी है,
इससे थोड़ी बड़ी।
उसका, <laughs> उसका नाम है ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਮਕਾਨ।
शहर दे मकान, दर्शकों सुनिएगा जी।
और वो इतनी ही मुख्तसर है मेरा ख्याल। उन्वान है ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਮਕਾਨ और नज़्म है ਆਪਣੇ ਹੀ ਡਰ ਤੋਂ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਨਾਲ।
वाह,
बस
That's it. <laughs> आगे नहीं है।
ये दर्शकों ये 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 क्या मजाक किया आफ्ताब साहब ने?
मजाक नहीं है, नज्म है।
ये क्या बात है।
वैसे शाहरुख जी, जब से आपने ज्वाइन किया है आफ्ताब साहब का शो, क्या फील कर रहे हैं आप?
और bloopers चलाओ, टाइम खत्म हो गया।
Bloopers bloopers bloopers, आप देखिए कौन बनेगा bloopers. Happy watching.
अपने उस कॉलम में मैंने जिक्र किया था 24 साल पहले की गई पेशगोई का।
जिक्र किया था पेशगोई का।
अब जल्दी कर ले, हूं करने तो फिर भूल जाना।
उस
तेरा दिमाग पता है कितने मटर के दाने जितना है। भूल गया?
तो अपने उस कॉलम में नहीं, मैं आ रहा हूँ सर वहीं पे। अपने उस कॉलम में मैंने जो जिक्र किया था चौबीस साल पहले, जो अपने उस कॉलम में मैंने।
ਅੱਛਾ, ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪਤਾ ਬਲੂਪਰ ਬੇਸ ਤੇ ਰੱਖਿਆ।
ਲਾਲਾ ਤੂੰ ਨਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਲੂਪਰ ਦਾ ਜ਼ਿਹਨ ਹੀ ਨਾ ਬਣੇ।
आइए जी,
ਕਿਆ ਕਹਿਣੇ ਮੁੱਕਦੀ ਹੈ ਵੀ ਸਾਡੀ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਜਨਾਬ ਵਾਲਾ, ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਪੰਜ ਰਾਗ ਯਾਦ ਕਰਾਏ ਨੇ। ਇੰਟਰਪਟ ਕਰਨਾ।
आज आपने हमसे फिल्म और कंपोजर नहीं पूछा।
ये आज आप याद करके आई हो।
मुझे बताया जाए कि तख्त ताउस किधर है।
ਇਹ ਤੇ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣਾ, ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹਾਂ?
इन्हें बताइए कि इनकी गर्दन, ओह शिट, हमारी हमारी तलवार
हमारी तलवार।
हमारी शलवार नहीं, हमारी तलवार।
हमारी शलवार और इनकी गर्दन।
तलवार ही कह दी।
ਯਾਰ ਲਾਹੌਰ ਕੀ ਲੈਣ ਕੌਣ ਯਾਰ
ਓਏ ਹੋਏ।
ਕੁਝ ਕਰ ਲੈ ਰੰਗੀਲੇ,
ਉਹ ਯਾਰ
हाँ ठीक है जी,
ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਲਵਾਰ ਤੇ ਸਾਡੀ ਗਰਦਨ ਦਾ ਥੋੜਾ ਫਾਸਲਾ ਰਹਿ ਗਿਆ।
आइए जी।
ये बात कहाँ गई? इन्हें की किया तलवार? नहीं, मेरा क्या शलवार?
ਇਹਨੇ ਇਹਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ?
क्योंकि ये मस्खरे ऐसे ही थे ये कमबख्त। क्यों? इन्हें किया क्या है? रंगीला देखो पूछेगा किया क्या है?
ਇਹਨੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ।
तलवार आ क्या तू? और शलवार।
इन्हें बताइए कि हमारी तलवार और इनकी शान।